Hello everyone, welcome to JK Alerts. So major and minor ports की लास्ट वीडियो में हमने कोलकाता पोर्ट को डिटेल में डिस्कस किया। आज हम डिस्कस करेंगे Haldia port and Paradip port. But video start करने से पहले जिन लोगों ने वो वाली वीडियो नहीं देखी हुई है, I request कि पहले वो वाली वीडियो को देख लें। क्लियर? तो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Haldia port. ठीक है, तो एग्जाम में एक तो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ये पोर्ट है कहाँ पे है। मैंने आपको कहा था कि मेजर पोर्ट सिर्फ थर्टीन है और ये थर्टीन के थर्टीन आपको ऐसे घोल के पी जाने हैं, मतलब इनको आपको याद रखना ही रखना है किसी भी कंडीशन पे। ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि ये पोर्ट है कहाँ पे है। जैसे मैंने पिछले वाला जो पोर्ट करवाया कोलकाता पोर्ट, कोलकाता पोर्ट जो है वो वेस्ट बंगाल में है। तो ये एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा कि कोलकाता पोर्ट कहाँ पे है, वेस्ट बंगाल में। क्यों? क्योंकि कोलकाता एक सिटी है वेस्ट बंगाल की, तो सबको ये पता होता है। तो ये नहीं पूछेंगे कि कोलकाता पोर्ट कौन सी स्टेट में है, बट ये जरूर पूछ सकते हैं कि Haldia port कहाँ पे है। ठीक है, तो Haldia port भी वेस्ट बंगाल में। तो वेस्ट बंगाल में दो मेजर पोर्ट्स हैं, that is Kolkata port and Haldia port. कहाँ पे बनाया गया Haldia port? जहां पे हल्दिया रिवर और हुगली रिवर मीट करती हैं वहां पे ये पोर्ट बनाया गया, Haldia port. क्लियर? और जहां पे कोलकाता पोर्ट है, ठीक है, उसी के नीचे एक सौ पाँच किलोमीटर नीचे ये Haldia port बनाया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। क्लियर? एक बार रिपीट कर देता हूं कि हल्दिया रिवर, जो Haldia port है ये कहाँ पे बनाया गया है? जहाँ पे भी हल्दिया रिवर और हुगली रिवर मीट करती हैं, ठीक है, वहां पे ये बनाया गया। मैंने आपको बताया था हुगली रिवर जो है ये गंगा रिवर की डिस्ट्रीब्यूटरी है। वेस्ट बंगाल में एक फरक्का नाम की जगह है, ठीक है, वहां पे फरक्का बैरेज बनाया गया है। वहां से हम क्या करते हैं कि जो गंगा रिवर है, ठीक है, उसके पानी को डाइवर्ट कर देते हैं और वो जो हुगली रिवर में पानी आता है वो गंगा का ही पानी आता है। तो हम ये कह सकते हैं कि हुगली रिवर जो है वो डिस्ट्रीब्यूटरी है। क्लियर? और ये कहाँ पे बनाया गया है? कोलकाता जो पोर्ट है उसके एक सौ पाँच किलोमीटर नीचे ये पोर्ट बनाया गया है। क्यों बनाया गया बेसिकली? देखो, कोलकाता पोर्ट मैंने आपको कहा था सबसे पुराना पोर्ट है, ठीक है, सबसे पुराना पोर्ट है और वहां पे बहुत ज्यादा भीड़ हो गई थी, एक तरह की भीड़ कहने का मतलब वहां पे बहुत ज्यादा काम था, ठीक है, तो उस पे, उस पे जो प्रेशर था, उस पोर्ट पे जो प्रेशर था वो कम करने के लिए ये Haldia port वहां पे बनाया गया था। So it has been constructed to reduce the congestion at Kolkata port. ये तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, ठीक है, है ये भी पोर्ट बड़ा है but as compare to Kolkata port ये बहुत छोटा है। क्लियर? बट ये भी मेजर पोर्ट्स में आता है, आता है, ठीक है। ये हमारी जो इंडियन कोस्ट गार्ड है ना, इंडियन कोस्ट गार्ड, ठीक है, उसके लिए एक बेस भी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है, ये एक बेस भी है इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए। और इसको भी मतलब Haldia port को भी कौन चलाता है? कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट। मैंने आपको बताया था कि जो मेजर पोर्ट्स होते हैं, ठीक है, वो उनको एक ट्रस्ट चलाती है, ठीक है, और वो जो ट्रस्ट है किसके अंडर आती है? वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आती है, ठीक है। तो ये जो Haldia port है, इस, इसका जो ट्रस्ट है, ठीक है, इसकी जो अथॉरिटी है वो कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट के पास ही है। क्लियर? तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं Haldia पोर्ट, पोर्ट के बारे में। अब डिस्कस करते हैं Paradip port.
देखो Paradip पोर्ट कहाँ पे है? ओडिशा में। तो ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि Paradip पोर्ट जो है वो कौन सी स्टेट में है, ठीक है। अब देखते हैं कि ये कहाँ पे है। तो आपको पता है महानदी रिवर जो है ये दो स्टेट्स में फ्लो करती है, that is Chhattisgarh and Odisha. तो महानदी जो रिवर है वहाँ जो उसका डेल्टा है, महानदी डेल्टा, ठीक है, महानदी रिवर जहाँ पे डेल्टा बनाती है, आपको पता है जितनी भी ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं वो सारी की सारी डेल्टा बनाती हैं। तो महानदी जो डेल्टा है वहां पे ये Paradip पोर्ट है, क्लियर। और आपको पता है बड़ी फेमस सिटी है एक ओडिशा की, कटक, ठीक है, जिसको सिल्वर सिटी ऑफ इंडिया कहा जाता है। मतलब आप जब कभी भी कटक में विजिट करेंगे तो आपको बड़ी सारी चीज़ें सिल्वर की बनी हुई दिखेंगी वहाँ पे, इसलिए कटक को सिल्वर सिटी ऑफ इंडिया कहा जाता है। और इस कटक सिटी से ये Paradip पोर्ट 100 किलोमीटर की दूरी पे है, क्लियर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं Paradip पोर्ट के बारे में। अब बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात। देखो Paradip पोर्ट जो है ना यहाँ पे, इसका जो पानी है वो बहुत गहरा है, ठीक है, मतलब 12 मीटर के करीब इसकी गहराई है, ठीक है। और जब पानी गहरा होता है तो आपको पता है बड़े-बड़े लार्ज वेसल्स मतलब शिप्स, ठीक है, वहां पे आ सकते हैं, क्लियर। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, इसमें पानी जो है वो बहुत गहरा है। अब बात करते हैं कि मेनली ये Paradip पोर्ट से क्या चीज़ एक्सपोर्ट होती है, मतलब मेनली ये क्यों बनाया गया है। तो मेनली ये बनाया गया है आयरन और कोल वगैरह को एक्सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। Develop mainly to handle large scale exports of iron ore and coal. आपको पता है कि आयरन ओर वगैरह कितने भारी होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए बड़ी बड़े जो हैं वेसल्स चाहिए उनको एक्सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। तो पानी अगर गहरा नहीं होगा, ठीक है, तो वो फ्लोट नहीं करेंगे, आपको ये चीज़ पता है, ठीक है। तो मेनली ये इसीलिए बनाए गए हैं। अब बात करते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो Paradip से रिलेटेड हैं, जैसे कि Paradip पोर्ट जो है ना ये एट्थ मेजर पोर्ट था इंडिया का, क्लियर। आपको पता है 13 मेजर पोर्ट्स हैं, थर्टीन अभी अभी बना है, उसके बारे में बात करते, बाद में बात करेंगे। जो Paradip पोर्ट है ये एट्थ पोर्ट है, एट्थ मेजर पोर्ट है, 1966 में बनाया गया था। डेट याद रखने की जरूरत नहीं है, बट आप रख सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। और इंडिपेंडेंट इंडिया, मतलब जब इन, इंडिया को इंडिपेंडेंस मिल गई उसके बाद ईस्ट कोस्ट पे जो सबसे पहला मेजर पोर्ट बनाया गया था वो Paradip पोर्ट था। रिपीट कर देता हूं कि जब इंडिया आज़ाद हो गया, इंडिपेंडेंट हो गया, तो उसके बाद ईस्ट वाली कोस्ट पे, ईस्ट वाली कोस्ट मतलब आपको पता है ये हमारा पेनिनसुलर इंडिया, तो ये वाली जो कोस्ट है इस पे जो सबसे पहला, ठीक है, मेजर पोर्ट बनाया गया था वो Paradip पोर्ट बनाया गया था, ठीक है। और ये वैसे जो Paradip पोर्ट जो है ये एट्थ पोर्ट है, एट्थ मेजर पोर्ट है इंडिया का, ठीक है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया आयरन, एल्यूमिनियम वगैरह, ठीक है, यहाँ से एक्सपोर्ट किए जाते हैं। और मेनली इंडिया जो आयरन वगैरह एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है, वो जापान को करते हैं, जापान को करते हैं, ठीक है, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं जैसे मैंने आपको बताया था, ऑस्ट्रेलिया वगैरह, न्यूजीलैंड वगैरह, क्लियर। अब बात करते हैं हिंटरलैंड एरिया की। हिंटरलैंड मैंने आपको बताया था हिंटरलैंड क्या होती है, जहां पे, ठीक है, मतलब Paradip पोर्ट जो है Paradip port पे जिन जिन स्टेट से, ठीक है, जो सामान आता है वो उनका हिंटरलैंड एरिया होगा। जैसे Paradip पोर्ट पे उड़ीसा से सामान आता है, ठीक है, छत्तीसगढ़ से सामान आता है, झारखंड से सामान आता है, मेनली यहाँ से आता है, और भी कुछ स्टेट्स हैं जहाँ से आता है बट मेनली यहाँ से आता है, तो ये इसके हिंटरलैंड है, ठीक है। तो इससे ज़्यादा आपको एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, ये मोर देन इनफ है। आपको ये सारे के सारे पॉइंट जो हैं, ठीक है, Paradip पोर्ट से रिलेटेड, Haldia पोर्ट से रिलेटेड दिमाग में रहने चाहिए। और जो मैंने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था कोलकाता पोर्ट, वो तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको पिछली वीडियो में भी कहा था, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.